हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अगर आप लोगों को बीस हज़ार के प्राइस सेगमेंट में कोई भी Samsung का स्मार्टफोन लेना है तो वो कौन सा स्मार्टफोन आप लोगों को यहाँ पर लेना चाहिए, क्योंकि डेफिनेटली जो लोग बीस पच्चीस हज़ार में कोई अच्छा स्मार्टफोन देखते हैं तो आपको ज़्यादा ऑप्शन यहाँ पर मिलता है नहीं Samsung के अंदर, और कहीं ना कहीं आपका जो पैसा है वो आप गलत स्मार्टफोन में इन्वेस्ट कर देते हैं और बाद में जाके आपको रिग्रेट होता है कि भाई इससे अच्छा हम लोग इस स्मार्टफोन को ले लेते तो ज़्यादा बेहतर हो सकता था। इसलिए आपका जो पैसा है वो आप गलत स्मार्टफोन में इन्वेस्ट ना करें, आपको सही स्मार्टफोन देना हम लोगों की जिम्मेदारी है। तो इसलिए मैं आज आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा कि अगर आप लोगों का बजट बीस से बाईस हज़ार रुपीज़ है तो आपको कौन सा स्मार्टफोन यहाँ पर परचेस करना चाहिए। ये जो स्मार्टफोन के बारे में मैं आप लोगों को बता रहा हूँ ये बेसिकली बत्तीस हज़ार रुपीज़ में इंडियन मार्केट में लॉन्च हुआ था और अभी आप लोगों को लगभग बीस से लेकर बाईस हज़ार के अंदर मिल जाएगा। बाईस हज़ार इसकी एक्चुअल प्राइसिंग है, लेकिन अगर आप लोगों के पास कार्ड वगैरह है तो उसमें आप लोगों को और दो तीन हज़ार का यहाँ पर डिस्काउंट मिल जाएगा। इस फ़ोन में आप लोगों को आठ जी बी रैम के साथ दो सौ छप्पन जी बी का स्टोरेज मिलता है, यानी कि आपका जो स्टोरेज है उसको भी लेके यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं आएगा। मैं बात कर रहा हूँ Samsung Galaxy F fifty four की। तो Samsung Galaxy F fifty four की जो प्राइसिंग है Samsung ने इसे रिड्यूस कर दिया है और अब अब जाके आप लोगों को ये स्मार्टफोन बाईस हज़ार रुपये में मिल रहा है। फ्लिपकार्ट और अमेजन जहाँ भी आप लेना चाहेंगे, या फिर अगर आप ऑफलाइन मार्केट में जाएंगे वहाँ भी आप लोगों को Samsung का F54 देखने को मिल जाएगा। तो Samsung Galaxy F54 आज के टाइम में बीस से लेकर बाईस हज़ार रुपये में मेरे ख्याल से Samsung का ही नहीं बल्कि अगर तो आप दूसरे कंपनी के स्मार्टफोन से भी उसको कंपेयर करते हैं तो Samsung Galaxy F54 काफ़ी अच्छा डील बन के सामने आ जाता है, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को आठ जी बी रैम मिल रहा है, दो सौ छप्पन जी बी का आपको हाई स्टोरेज यहाँ पर मिल जा रहा है। बैक साइड में आप लोगों को कैमरा काफ़ी ज़बरदस्त Samsung के F54 में मिलता है। एक सौ आठ मेगापिक्सल का आप लोगों को ट्रिपल कैमरा का सेटअप है और सेल्फी के लिए आप लोगों को बत्तीस मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया है। और नो डाउट Samsung का कैमरा हमेशा से अच्छा रहा ही है। छः हज़ार एम एच का बैटरी आप लोगों को इस स्मार्टफोन में मिल रहा है। हाँ, लेकिन अगर आपके पास Samsung का चार्जर नहीं है तो आपको एक अलग से चार्जर परचेस करना होगा, जिसकी कॉस्ट लगभग आप लोगों को हज़ार से ग्यारह सौ रुपये से यहाँ पर देना होगा। लेकिन अगर उसके बावजूद आप लोग इस फ़ोन की तरफ नज़र डालें तो आप लोगों को काफ़ी अच्छा फीचर्स वाला स्मार्टफोन यहाँ पर Samsung प्रोवाइड कर रहा है लगभग बीस से लेकर बाईस हज़ार रुपये में, क्योंकि बहुत सारे लोग इस प्राइस सेगमेंट में Samsung के ए सीरीज का स्मार्टफोन परचेस कर लेते हैं ऑफलाइन मार्केट जाके, लेकिन Samsung का ए सीरीज कहीं ना कहीं लोगों को बाद में जाके रिग्रेट होता है कि भाई हम लोग गलती कर दी इस स्मार्टफोन को लेके। इसलिए मैं चाहता हूं कि अगर आप लोगों को Samsung का स्मार्टफोन चाहिए तो आप लोग Samsung का F54 ले लीजिए। यहाँ पर आप लोगों को काफ़ी अच्छा खासा डिस्प्ले मिलता है, 6.7 इंच का ten eighty P super AMOLED screen है, जिसमें आप लोगों को वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिल रहा है और ये सुपर एमोलेड प्लस डिस्प्ले आप लोगों को F54 में मिलेगा। बैटरी काफ़ी अच्छा है, छः हज़ार एम एच का बैटरी मिल रहा है, तो आपका जो डेली टास्क है आप आराम से कर सकते हैं। आपका फ़ोन आराम से एक दिन हेवी यूज़ करने के बाद भी एक दिन के एंड में आप लोगों को बैटरी यहाँ पर सेव रहने वाला है। कैमरा काफ़ी अच्छा है, डिस्प्ले काफ़ी अच्छा है, बैटरी काफ़ी अच्छा है, प्रोसेसर एक्सिनोस का थर्टीन एट्टी है, जो कि बेसिकली डेली यूजेस के लिए ठीक है, लेकिन अगर आपका मेन पर्पस है कि आपको गेमिंग करना है तो मैं बोलूँगा कि आप लोग इस चिपसेट के साथ दूर रहिए, क्योंकि गेमिंग के लिए बेसिकली ये प्रोसेसर बना नहीं है और गेमिंग करके आप लोगों को मज़ा भी नहीं आएगा। तो गेमिंग से आप दूर रहिए, लेकिन हाँ, अगर आपको हैवी मल्टीटास्किंग भी करना है तो ओवरऑल आपका जो परफॉर्मेंस है वो संभाल लेगा। मेरे ख्याल से बीस से बाईस हज़ार रुपये इसमें Samsung का ये अच्छा स्मार्टफोन है, डेफिनेटली आप लोग परचेस कर सकते हैं। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल में अगर आप लोग पहली बार आएंगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर कीजिए ताकि बाकी लोगों तक ये वीडियो पहुँच जाए। Thank you so much.